चीन ने भारत की सेनेशमता को लेकर ऐसा बयान दिया है जिसने एक नई बहस खड़ी कर दी है। चीन के एक दल ने कहा है कि भारत की सेना चीनी सेना के लिए चनोती नहीं बन सकती। ये बयान चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के शिष्ट मंडल ने सिंगापूर में हुए शंगरीला डायलॉग से इतर एक प्रेस कॉन्फरेंस में दिया। साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट के मताबिक PLA Academy of Military Sciences के सीनियर कंडरल जाओ जिया जाओ ने कहा आने वाले कुछ दशकों के दौरान भारत सेन्य ताकत में चीन का मुकाबला करने के सिथी में नहीं होगा क्योंकि इसका आद्योगिक इंफरेस्ट्रक्चर कमजोर है जबकि चीन सेना के लिए मैनुफैक्चरिंग के बड़े और आधुनिक प्लैटफॉर्म बना चुका है इस टिपड़ी के बाद चीन और भारत की सेना की मौजूदा ताकत की तुलना शुरू हो गई है कई विशलेशकों का कहना है कि इसमें कोई दोराई नहीं है कि चीनी सेना बेहत मजबूत है लेकिन ये भी सच है कि हाल के कुछ सालों में भारत ने अपनी सेना के आधुने की करण पर काफी जोड दिया है स्ट्राखोम इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टिटीट यानी सिपरी के आखनों के मताबिक दोहजार अठारा से दोहजार बाईस तक भारत ने दुनिया भर में सबसे ज्यादा हतियारों का आयात किया पी अले नैशनल डिफेंस युनिवरस्टी के एसोसीट प्रोफिसर और शांगरीला डायलॉग में हिस साले ने आए वरिष्ट करनल जांग ली भी इस बात को मांते हैं उन्होंने साउथ चाइना मौर्निंग पोस्ट से कहा कि भारत खुद को सूपर पावर बनाने के लिए सेना को मजबूत करने में कोई कसर नहीं छोड़ रहा है दूसरे तरफ चीन भी लगातार अपनी सेने शमताओं को मजबूत करने में लगा है चीन के प्रधान मंत्री ली केचियांग ने इसी साल एलान किया था कि उनका देश 2023 में सेना पर 225 अरब डॉलर खर्च करेगा जो पिछले साल की तुलना में 7.2 फीस दीज ज्यादा है चीन का 225 अरब डॉलर का रक्षा बजट अमेरिकी रक्षा बजट का एक तिहाई है लेकिन ये भारत के रक्षा बजट का तीन गुना है 2023-2024 में भारत का रक्षा बजट 54.2 अरब डॉलर का हुगा साल 2020 में गलवान में भारत और चीन के सैनिकों के बीच हिंसक जड़ाप हुई थी अमेरिकी तिंग टैंक यूनाइटेड स्टेट्स इंस्टिट आफ पीस का कहना है कि इस संघर्ष के बाद भारत ने चीन से लगी अपनी सीमाओं पर सैन्य तैयारियों को काफी रफतार दी है भारत ने LAC पर लगभग 50,000 अतिरिक्त सैनिक लगाए है बॉर्डर से लगे इंफ्रेस्ट्रक्चर मजबूत किये जा रहे है LAC से 63 स्ट्रेटिक सड़के बनाई जा रही है अरुनाचल प्रदेश में ही 1430 मील लंबी सड़क तयार हो रही है भारत के 5.94 लाख करोड के रक्षा बजट में से 1.62 लाख करोड रुपए नए हत्यार और सैन्य साजु सामान के लिए निर्धारित किये जा रहे है ये बात तो तय है कि चीन अपनी सेना पर भारत से ज्यादा खर्च करता है लेकिन क्या इससे भारत को परिशान होना चाहिए इस पर जवाहरलाल नहरू युनिवरस्टी के चीनी अध्यन विभाग के एसुसीड प्रोफेसर अर्विंद येलरी कहते हैं कि हर तेश की रक्षा जरूरतें अलग होती है चीन और अमेरिका सामरिक तोर पर दुनिया में खुद को जहां स्थापित करना चाहते हैं उसके लिए उन्हें ज्यादा खर्च करना पड़ेगा जरूरी नहीं भारत इसमें उनके साथ प्रतिसपरधा कर ज्यादा खर्च करें चीन ने भारत की डिफेंस मैनुफेक्टिरिंग पर सवाल उठाया है लेकिन येलरी सवाल करते हैं कि अमेरिका और आस्ट्रेलिया के तोलना में चीन की defense manufacturing की गुरुमत ता कहां टिकती है ये भी देखने वाली बात है इसके साथ ही अरविंद येलिरी कहते हैं कि चीन manufacturing की जिस कथित कमजोरी की बात कर रहा है उससे ये नहीं समझना चाहिए कि भारत की सैनेशमता मारक नहीं है चीन के इस नज़रिय के लिए नहीं है